आप सभी भक्तों का हमारे चैनल बी एस शर्मा भारद्वाज में स्वागत है। भक्तों, आज की कथा हम श्रीमद् भागवत महापुराण के मासिक पारायण की 28वें दिन की कथा का वर्णन कर रहे हैं। इस कथा में भगवान श्री कृष्ण के द्वारका गमन की भी कथा है और भगवान के आगे की और लीलाओं की कथा है। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। नैमिषे सूतमासीनः मविवाद्य महामतिं कथामृतरसस्वादः कुशला शौनको ब्रवीत्। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः। नैमिषारण्य तीर्थ में श्री सूत जी महाराज ऋषियों से वर्णन करते हैं कि ऋषिवरों, सुखदेव जी महाराज राजा परीक्षित से कहते हैं कि राजन, भगवान श्री कृष्ण ने जो है अपने ब्रज के सभी ब्रजवासियों को भी सांत्वना दी थी, मथुरा वासियों को आनंद देने लगे। इधर कंस की दो पत्नियां थी, अष्टि और प्राप्ति। अष्टि और प्राप्ति जो है उनके पिता का नाम जरासंध था। अष्टि प्राप्ति दोनों पटरानी अपने पिता जरासंध के पास चली गई और जाकर के जैसे राज राज्यसभा में पहुंची, जरासंध ने अपनी दोनों पुत्रियों को देखा। उनको विधवा के वेश में देख करके जरासंध ने पूछा, ये क्या हुआ? तो उन दोनों ने बताया, पिताजी आपके दामाद को, हमारे स्वामी को श्री कृष्ण ने मार डाला है। अतः जरासंध को बड़ा ही क्रोध आया। जरासंध ने तेईस अक्षौहिणी सेना ली और तेईस अक्षौहिणी सेना के साथ में मथुरापुरी को चारों तरफ से घेर लिया। भगवान कृष्ण बलराम जो है युद्ध के लिए नगर से बाहर निकले। भगवान श्री कृष्ण बलराम ने जरासंध की तेईस अक्षौहिणी सेना को पल भर में मार डाला, सभी का विनाश कर दिया। बलराम जी ने जरासंध को बंदी बना लिया, परंतु भगवान श्री कृष्ण ने बलराम जी से छुड़ा दिया कि हे भाई, आप इसका मुंडन करके अपमानित करके छोड़ें, क्योंकि ये जितनी बार जाएगा ये और राक्षसों को लेकर के आएगा। हमारे बैठे बैठे यहाँ पर राक्षसों को मृत्यु दंड देने का, उनका वध करने का हमें जो सहज में कार्य हो जाएगा। जरासंध को छोड़ दिया। जरासंध अपमानित होकर के अपने नगर में गया, फिर अपनी सेना और इकट्ठी करी और राजाओं को इकट्ठा किया। इस तरह से जरासंध जो है सोलह बार आ चुका था।
सोलह बार युद्ध में हार गया और सत्रहवीं बार जो है जरासंध सोचने लगा कि अब क्या किया जाए, मैं इतनी बार हार चुका हूं। सत्रहवीं बार जरासंध को उसी समय ख्याल आया, क्यों ना मुचकुंद की जिन काल यवन की जो है सहायता ली जाए। काल यवन मलेच्छ था, काल यवन से सहायता मांगी। काल यवन भी अपनी सेना लेकर के युद्ध के लिए आया। काल यवन भी चाहता था कि मुझे मेरे बराबर का कोई वीर प्राप्त हो जो मुझे युद्ध में जीत सके। काल यवन भी अपनी सेना लेकर के आ गया, जरासंध भी आया। इधर भगवान श्री कृष्ण ने विश्वकर्मा के द्वारा द्वारकापुरी का निर्माण कराया। समुद्र के बीच में सौ योजन बीच में चार सौ कोस के बीच में यानी बारह सौ किलोमीटर के बीच में जो है भगवान ने विश्वकर्मा के द्वारा सोने की द्वारकापुरी का निर्माण कराया। वहां पर जो है इंद्र ने अपनी सुधर्मा सभा को भी भेज दिया, जो भगवान श्री कृष्ण की राजसभा की शोभा बनी, जिसमें बैठे रहने से भूख और प्यास नहीं लगती थी। इधर जो है काल यवन जैसी युद्ध के लिए आया, भगवान श्री कृष्ण जो है उन्होंने सोते हुए सभी मथुरा वासियों को द्वारका में पहुंचा दिया। स्वयं बलराम जी के बलराम जी को जो है जरासंध की सेना के सामने युद्ध के लिए छोड़ करके काल यवन के सामने युद्ध करने के लिए गए। काल यवन से कहने लगे, काल यवन चलो हमारा तुम्हारा एकांत में युद्ध होगा। भगवान श्री कृष्ण वह पटका दिखा करके काल यवन के सामने से भागे, इसलिए रण छोड़ने के कारण उनका नाम रणछोड़ पर गया। काल यवन पीछे पीछे दौड़ने लगा। सुखदेव जी कहते हैं, राजन भगवान पल भर में जो है काल यवन का वध कर सकते थे, परंतु उन्हें मुचकुंद पर कृपा करनी थी। भगवान श्री कृष्ण भागते हुए पर्वत की गुफा में पहुंचे। उस गुफा बारह योजन लंबी थी, उसमें भगवान प्रवेश कर गए और जाकर के सोते हुए मुचकुंद को जो है अपना पीताम्बर उड़ा दिया। काल यवन ने श्री कृष्ण को समझा कि मेरे डर के मारे पीताम्बर होके सो रहा है, लेकर के जैसे ही ठोकर मारी मुचकुंद की आंखें खुल गई। मुचकुंद ने सामने काल यवन को देखा, जैसी आंखें खुली उसी समय काल यवन जल करके भस्म हो गया। भगवान श्री कृष्ण ने अपने दिव्य तेज से मुचकुंद को दर्शन दिए। मुचकुंद को बताया कि मैं स्वयं साक्षात नारायण हूं। मुचकुंद जो है भगवान श्री कृष्ण की आराधना करके प्रणाम करके बदर का आश्रम में तपस्या करने के लिए चले गए। सुखदेव जी कहते हैं, राजन ये राजा मुचकुंद जो है देवताओं की सहायता के लिए देवासुर संग्राम में गया था। देवासुर संग्राम में देवताओं की विजय हुई। जब देवताओं ने वरदान मांगने को कहा तब मुचकुंद ने कहा कि मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं चाहता हूं कि मैं सोऊं। तब देवताओं ने कहा तुम जाकर के मथुरापुरी की इस पर्वत की गुफा में सो जाओ, भगवान श्री नारायण की तुम पर कृपा होगी। अगर कोई तुम्हारी निद्रा भंग करेगा वो जल करके भस्म हो जाएगा। तो त्रेता सतयुग से जो है मुचकुंद सोया हुआ था, भगवान श्री नारायण ने मुचकुंद के ऊपर कृपा करी। इधर भगवान श्री कृष्ण जो है बलराम भाई के साथ में स्वयं जो है पर्वत पर चढ़ गए। जरासंध ने देखा कि कृष्ण बलराम इस पर्वत में छिप गए हैं। उसी समय वो पर्वत ग्यारह योजन ऊंचा था। पर्वत को चारों तरफ से लकड़ी डालकर के आग लगा दी। उसी समय कृष्ण बलराम जो है पर्वत से छलांग लगा करके अपनी द्वारकापुरी चले गए। जरासंध ने समझा कि इसी पर्वत में जलकर के भस्म हो चुके हैं। द्वारकापुरी पहुंचने पर भगवान श्री कृष्ण द्वारका में सभी प्रजा का पालन पोषण करने लगे। उग्रसेन को राजा बनाकर के स्वयं सेवक की भांति रह करके प्रजा की देखरेख करते द्वारकाधीश कहलाने लगे। सभी लोगों ने द्वारकाधीश की जय हो, द्वारकाधीश की जय हो कह करके उनका सम्मान करते। भगवान श्री कृष्ण का यह संसार में फैलने लगा। एक दिन महाराज रेवत जो है बलराम जी के पास अपनी पुत्री रेवती को लेकर आए। सुखदेव जी कहते हैं, रेवत, हे राजन, राजा रेवत जो थे ये सतयुग के समय पर अपनी पुत्री के लिए, रेवती के लिए वर खोजने के लिए निकले थे। ये ब्रह्मा जी के पास में पहुंचे। उस समय ब्रह्मा जी के सभा में एक संगीत बज रहा था। थोड़ी देर हुई, संगीत समाप्त हुआ, तब महाराज रेवत ने ब्रह्मा जी से जो है अपनी पुत्री के लिए कहा कि मेरी पुत्री के लिए कोई वर बताओ। तब ब्रह्मा जी ने कहा, हे राजन, तुम्हें इस समय पृथ्वी से आए हुए सत्ताईस युग बीत चुके हैं। यहाँ ब्रह्मलोक में समय का ज्ञान नहीं रहता। यहाँ का जो चक्र है वहाँ का समय चक्र अलग है। राजन, तुम अपनी पुत्री के लिए इस समय द्वापर युग का अंत है। इस समय कृष्ण बलराम का स्वयं नारायण का शेषनाग का अवतार हुआ है। तुम्हारी पुत्री भी भगवान शेषनाग की पत्नी की अंश रूपा है। आप जाकर के शेषनाग के अवतार बलराम जी को अपनी कन्यादान दे दो। महाराज रेवत जो है रेवती को लेकर के जैसे बलराम जी के पास आए, उस समय रेवती इक्कीस हाथ बड़ी थी, बलराम जी से बहुत लंबी थी। तब बलराम जी ने उस कन्या को स्वीकार कर लिया और अपने हल मोटर अपने हल से दबा करके रेवती को अपने बराबर कर लिया। बलराम जी का विवाह रेवती के साथ में हो गया। भगवान श्री कृष्ण जो है द्वारकापुरी में रह रहे थे। इधर जो है महाराज रुक्म उनकी एक पुत्री थी, जिनका नाम जो है रुक्मणी था। रुक्मणी अति सुंदर थी, स्वयं लक्ष्मी की अवतार थी। इधर जो है रुक्मी का भाई, रुक्मणी का भाई रुक्मी जो है अपनी बहन का विवाह शिशुपाल के साथ में करना चाहता था। इधर रुक्मणी भगवान श्री कृष्ण से अति प्रेम करती थी। रुक्मणी ने एक ब्राह्मण को जो है भगवान श्री कृष्ण के पास संदेश लेकर के भेजा। उसमें कहा कि हे जगदीश्वर, हे भुवन सुंदर, हे अपने भक्तों का कष्ट दूर करने वाले, मैं आपको तन मन से आपको प्रेम करती हूँ। मेरा भाई मेरा विवाह शिशुपाल के साथ में करना चाहता है, परंतु मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ। आप आकर के मेरा वर्ण करें, अन्यथा मैं अपने प्राण त्याग दूंगी। भगवान श्री कृष्ण ने उस ब्राह्मण के द्वारा जैसी संदेशा सुना, स्वयं जो कुंडनपुर पहुंच गए और वहां जाकर के रुक्मणी का हरण कर लिया। उस समय शिशुपाल, जरासंध और राजाओं ने जो है भगवान श्री कृष्ण को चारों तरफ से घेरा। वहां बलराम जी भी पहुंच गए। भयंकर युद्ध हुआ, जिसमें जो है भगवान श्री नारायण ने कृष्ण ने जरासंध की और शिशुपाल की सेना का वध कर दिया और रुक्मी को बंदी बनाकर के फिर छोड़ दिया, जिससे रुक्मी लज्जित होकर के वापिस अपने नगर नहीं पहुंचा और रास्ते में उसने एक नगर बसा लिया। भगवान श्री कृष्ण रुक्मणी को लेकर के अपने घर को आ गए। रुक्मणी का और भगवान श्री कृष्ण का द्वारकापुरी में विधि विधान से जो है विवाह संपन्न हुआ। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, भगवान श्री कृष्ण जो है अनेक प्रकार से दुष्ट राजाओं का संहार करते थे। सभी राजा भगवान श्री कृष्ण के सामने युद्ध में ज्यादा देर तक ठहर नहीं पाते थे। इधर भगवान श्री कृष्ण के अंश से रुक्मणी के द्वारा कामदेव का अवतार जो है प्रद्युम्न का जन्म हुआ। एक शंबरासुर नाम का राक्षस था, उसको पहले से ही पता था कि कृष्ण के पुत्र के द्वारा मेरी मृत्यु होगी। उसने प्रद्युम्न को जो है सूत का गह से हरण कर लिया और प्रद्युम्न को ले जाकर के समुंदर में फेंक दिया। वहां समुंदर में प्रद्युम्न को मछली निकल गई। वहां एक मच्छरहारे ने मछली को पकड़ा, बड़ी मछली थी, उसे शंबरासुर राक्षस की रसोई घर ले जाया गया। जैसी वहां चीर फाड़ करी, वहां पर सुंदर बालक प्रद्युम्न निकला। उसको वहां पर एक मायावती नाम की दासी रहती थी। ये मायावती स्वयं कामदेव की पत्नी रहती थी, जो शंकर जी के वरदान तो उसे पता था कि मेरा पति यहाँ पर अवश्य आएगा। तो प्रद्युम्न को पाने के लिए अपने पति कामदेव के अवतार प्रद्युम्न को प्राप्त करने के लिए दासी का रूप बना करके रहती थी। इधर जो है जैसे उसने प्रद्युम्न को देखा, प्रद्युम्न को ले लिया, उसका लालन पालन करने लगी।
और बचपन से ही उनके प्रति पति का प्रेम रखने लगी कि मेरे पति हैं, इनका लालन पालन करूँगी। इधर भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि शयन कक्ष से जो है सूट का गैस से बच्चे की चोरी हो गई है। सभी जो है द्वारका वासियों में हलचल हो गई। सभी आपस में चिंतित होकर विचार विमर्श करने लगे कि भगवान कृष्ण के महल से भी भगवान के पुत्र का हरण किसने कर लिया है। सभी को बड़ी चिंता हुई। उसी समय नारद जी ने आकर के सबको बताया, चिंता ना करो, भगवान श्री कृष्ण का पुत्र साक्षात परमात्मा का अंश है, कामदेव का अवतार है, अति शीघ्र वो शंबरासुर राक्षस का वध करके आ जाएगा। बलराम जी ने शंबरासुर राक्षस पर चढ़ाई करने की सोची, पर कृष्ण जी ने रोक दिया। इधर जो बल प्रद्युम्न बड़ा हुआ, जवान हुआ, तो उस समय पर मायावती उसे प्रेम करने लगी। तब प्रद्युम्न ने कहा, हे माँ, तुम मेरी माँ के समान हो, तुमने मेरा पालन पोषण किया है, तुम इतना प्रेम क्यों करती हो? तो उसने कहा कि स्वामी, मैंने तो आपको केवल बड़ा किया है, बचाया है, वास्तव में अपने आप को पहचानो, आप मेरे पति कामदेव हो। स्वयं रति के रूप में प्रकट हो गई। जैसी रति के रूप में देखा, प्रद्युम्न ने पहचान लिया कि मैं कामदेव हूं, ये मेरी पत्नी रति है। उधर जो है प्रद्युम्न ने शंबरासुर राक्षस को युद्ध के लिए ललकारा और शंबरासुर का वध कर दिया। और रति को, रति के साथ में, मायावती के साथ में जो है स्वयं भगवान श्री कृष्ण के नगर द्वारकापुरी में पधारे। सभी द्वारका वासी बड़े प्रसन्न हुए। रुक्मणी को अति खुशी हुई। उन्होंने जो प्रद्युम्न को गले से लगा लिया, अपनी पुत्र वधु को जो है अपने महलों के अंदर ले गई। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, इधर भगवान श्री कृष्ण का सत्यभामा से भी विवाह हुआ, जामवंती से हुआ। हे राजन, सत्राजित ने भगवान श्री कृष्ण का अपराध किया था। सत्राजित जो है, सत्राजित ने भगवान सूर्य की आराधना करी और सूर्य की आराधना करके उनको स्यमंतक मणि प्राप्त हुई, जो सूर्य के समान चमकती थी। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे सत्राजित, अगर तुम्हारे पास में मणि रहेगी तो तुमको भय है कि किसी भी शत्रु का हमला हो सकता है, तुम इसे राजा के राजकक्ष में जमा कर दो, क्योंकि ये मणि जो है नित्य प्रति साठ बार सोना देती थी। सत्राजित ने मना कर दिया। सत्राजित का भाई प्रसेन जो है एक दिन उस मणि को पहनकर के शिकार खेलने गया। वहां की शेर ने उसे मार डाला और मणि को ले गया। और शेर को मार करके एक जामवंत जो उस मणि को अपने घर ले गया और अपनी गुफा में जाके अपनी पुत्री जामवंती को खेलने के लिए दे दिया। इधर सत्राजित ने जब अपने भाई को वापस आया नहीं देखा तो उसने उस समय पर अपराध लगा दिया, इल्जाम कन भगवान को जो कलंक लगा दिया कि श्री कृष्ण ने मेरे भाई को मार करके मणि ले ली है।
द्वारकापुरी में बात फैलने लगी तो उस समय श्री कृष्ण भगवान तक ये बात पहुंची। तो भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि मुझे झूठा कलंक लग रहा है। भगवान श्री कृष्ण बड़े बुजुर्ग मंत्रियों को लेकर के सेना के साथ में जंगल में प्रसेन को ढूंढने निकले। उन्होंने जाकर के देखा प्रसेन का घोड़ा मरा पड़ा है। वहां पर शेर के पद चिन्ह है, शेर के पद चिन्ह के आगे चले तो देखा कि शेर भी मरा पड़ा है। आगे जामवंत के पद चिन्ह है और एक गुफा तक जा रहे हैं। भगवान कृष्ण का सभी द्वारकावासी यहीं रुके, मैं गुफा में अंदर जाता हूँ। अंदर जाकर के भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि एक कन्या जो उस मणि से खेल रही है। भगवान श्री कृष्ण पास जाके खड़े हो गए, मणि को लेने की चेष्टा करने लगे। वो कन्या जो है श्री कृष्ण को देखते ही चिल्लाने लगी। उसी समय जामवंत आया और श्री कृष्ण से युद्ध करने लगा। श्री कृष्ण भगवान का जाम्बवंत का जो है सत्ताईस दिनों तक युद्ध हुआ। उस युद्ध में जाम्बवंत जो है उसके शरीर के सभी अंग शिथिल हो गए, बिल्कुल इतना थक गया कि उठने की हिम्मत भी नहीं रही। तब जाम्बवंत ने हाथ जोड़ के कहा कि आप हैं कौन? क्योंकि संसार में मुझे मेरे प्रभु नारायण के अलावा कोई भी पराजित नहीं कर सकता, क्योंकि जामवंत जो है ब्रह्मा जी का अंश था। तो उसी समय पर भगवान श्री कृष्ण राम रूप में सामने प्रकट हो गए। राम रूप में देख करके जामवंत चरणों में गिर पड़ा, कहा प्रभु आपने मेरे ऊपर कृपा करी। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि जिस समय राम रावण का युद्ध हुआ था उस समय पर तुम कहते थे कि युद्ध क्या हुआ, मुझे तो पसीना भी नहीं आया, मैं तो थका भी नहीं हूँ। तो मैंने कहा चिंता ना कर, द्वापर युग में तेरी इच्छा पूरी करूंगा। उस समय जामवंत ने अपनी कन्या राम जी को देना चाह कि मेरी पुत्री से विवाह करें। तब राम जी ने कहा द्वापर युग में तुम्हारी कन्या के साथ विवाह करूंगा। तब से जामवंती कुंवारी बैठी हुई थी, परंतु एक भजन की शक्ति होती थी, उनमें इतनी शक्ति होती थी उनकी उम्र बढ़ती नहीं थी। वो जितनी उम्र के थे सोलह वर्ष के ही रहते थे। जामवंती जामवंत ने कहा प्रभु मणि तो मैं दे दूंगा, पर ये मणि पर मेरा अधिकार है, आप मेरी कन्या से अब विवाह करें, राम अवतार के वचन को सिद्ध करें। भगवान श्री कृष्ण का जामवंती का विवाह हो गया। जामवंती ने वो मणि जो है भगवान कृष्ण को दहेज में दे दी। भगवान कृष्ण जो है जामवंती के साथ द्वारका में आए और लाकर के वो मणि जो है सत्राजित को दे दी। सारा विस्तार से बताया। सत्राजित लज्जित हुआ। सत्राजित ने लज्जित होकर के शर्म के मारे अपनी पुत्री सत्यभामा का विवाह श्री कृष्ण के साथ कर दिया और मणि जो है दहेज में दे दी। भगवान ने वापस उसे करना चाहा कि वापस कर दिया कि आप ही रखें। इधर भगवान श्री कृष्ण का जामवंती के साथ में भी विवाह हो गया। इधर अक्रूर अक्रूर ने देखा कि इसने जो है कन्या का वादा पहले हमको देने का कर रखा था और श्री कृष्ण को दे दिया है। सत्राजित से वो मणि छीन ली, सत्राजित का जो है वध कर दिया और सतधनवा ने जो है सत्राजित को मार करके मणि को अक्रूर को देकर के वहां से भागे। भगवान श्री कृष्ण ने सत्राजित की मृत्यु के बाद सतधनवा को पकड़ना चाहे, जब सतधनवा भागा, श्री कृष्ण ने सुदर्शन चक्र से उसका मस्तक काट डाला, परंतु मणि उसके पास नहीं मिली क्योंकि अक्रूर जी उसे लेकर के चले गए थे। तीर्थों में जाकर के अक्रूर जी उस मणि के द्वारा ब्राह्मणों को ब्राह्मण भोजन कराने लगे, दान पुण्य करने लगे। फिर द्वारका में वापस लौट करके आए तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, काका आप डरो नहीं, मैं आपको कुछ नहीं कहूंगा, ये मणि जो है आप जो है महाराज उग्रसेन को दे दो। उन्होंने राज्यसभा में वो मणि उग्रसेन को दे दी। इस तरह से भगवान श्री कृष्ण जो है एक दिन अर्जुन के साथ में हस्तिनापुर आए हुए थे, जमुना जी किनारे भ्रमण करने के लिए निकले। उसी समय कन्या को जमुना जी के अंदर तपस्या करते देखा। भगवान श्री कृष्ण की आज्ञा से अर्जुन ने जाके उससे पूछा कि देवी तुम कौन हो? उसने कहा कि मैं सूर की पुत्री कालिंदी हूँ, श्री कृष्ण को पति रूप में प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रही हूँ। भगवान श्री कृष्ण ने कालिंदी के पास पहुंच करके उससे विवाह किया और उसको अपनी रानी बना लिया। इसके बाद में भगवान श्री कृष्ण जो है आगे के विवाह में जो है उन्होंने अयोध्या के राजा नग्नजित थे, उनकी कन्या नाग्नजिती थी, वहां पर सत थी जो सात बैलों को एक साथ नाथ देगा उसकी साथ में कन्या का विवाह होगा। कोई भी वीर जो है उस वचन को पूरा नहीं कर सका। भगवान श्री कृष्ण ने जाकर के उन सातों बैलों को नाथ दिया और राजा की कन्या नाग्नजिती से विवाह कर लिया। भगवान श्री कृष्ण ने इसके बाद में नौ हजार अश्वों के साथ श्री कृष्ण भगवान को राजा से दहेज प्राप्त हुआ। भगवान श्री कृष्ण साधु संतों की हमेशा रक्षा करते, सभी अतिथियों का सत्कार करते। भगवान श्री कृष्ण ने फिर अपनी बुआ राजा देवी की पुत्री लक्ष्मणा के साथ में भी विवाह करा। भद्रा भी भगवान श्री कृष्ण की बुआ की लड़की थी, उससे भी विवाह करा। भगवान श्री कृष्ण की आठ पटरानी हो गई, जिनमें जो है पहला नाम रुक्मणी, जामवंती, सत्यभामा, कालिंदी, मित्रविंदा, नाग्नजिती, भद्रा, लक्ष्मणा, ये आठ पटरानी थी। सुखदेव जी कहते हैं राजन भगवान ने सोलह हजार सौ विवाह और करे। राजा परीक्षित ने पूछा, भगवान भगवान के सोलह हजार सौ विवाह कैसे हुए? सुखदेव जी कहते हैं राजन एक दिन इंद्र ने द्वारका में आकर भगवान श्री कृष्ण से कहा, प्रभु भूमि का पुत्र, पृथ्वी देवी का पुत्र नरकासुर जो है, प्रजा को बड़ा कष्ट दे रहा है। उसने सुर असुर गंधर्व राजकन्याओं का हरण करके घर में बंद कर रखा है। जब सोलह हज़ार एक सौ आठ कन्या हो जाएँगी तो उनकी वो बलि देगा। उसने जो है माता दिति के छत्र, कवच, कुंडल सब छीन लिए हैं। वो मेरा ऐरावत भी छीनना चाहता है। अब आप कृपा करके उस राक्षस भौमासुर का जो है वध करें। उसने जो है अपने चारों तरफ़ पर्वत के, शस्त्रों के, जल के, अग्नि के, वायु के दुर्ग बना रखे हैं। भगवान श्री कृष्ण वचन सुनकर के सत्यभामा को साथ में लेकर के गरुड़ पर सवार होकर के पहुँचे और भगवान श्री कृष्ण ने वहाँ जाकर के जो है राक्षस से भयंकर युद्ध करा। भौमासुर की विशाल सेना आई। उस समय भौमासुर का सेनापति युद्ध करने के लिए आया। भगवान श्री कृष्ण ने उसका भी सिर अपने सुदर्शन चक्र से काट डाला। इसके बाद में भौमासुर का वध कर दिया, क्योंकि सत्यभामा साथ में थी। पृथ्वी देवी ने वचन मांग रखा था, जब तक मैं नहीं कहूँ, तब तक जो आप मेरे पुत्र का वध नहीं करें। सत्यभामा भी पृथ्वी का अंश थी। सत्यभामा ने कहा, प्रभु इसका वध करें। तो उसका वध करा। उसके आदमी सोलह हज़ार सौ कन्याओं को मुक्त किया। उन कन्याओं ने कहा, प्रभु, अगर हम वापस जाती हैं तो हमारे परिवार वाले हमको स्वीकार नहीं करेंगे और कोई भी जो है हमें पत्नी रूप में स्वीकार नहीं करेगा। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि आप चिंता ना करो, मैंने आपका उद्धार किया है, मैं ही आप सबसे विवाह करूँगा। भगवान श्री कृष्ण ने समाज को, उन स्त्रियों को, कन्या को पतन से बचाने के लिए उनके साथ में विवाह करा। सोलह हज़ार सौ कन्याओं के साथ विवाह किया और उनको द्वारका भेज दिया। इधर भौमासुर के पुत्र सहदेव को राजगद्दी देकर के भगवान जो है वापस अपनी द्वारकापुरी में आ गए। इस तरह से भगवान श्री कृष्ण के सोलह हज़ार एक सौ आठ विवाह हो गए। हे राजन, भगवान की आठ पटरानी और सोलह हज़ार सौ रानियाँ थी। इन सभी से जो है अनेक प्रकार से संतानों का वंश वर्णन चला। रुक्मणी के प्रद्युम्न चार देशना दस पुत्र हुए। जितनी भी रानी थी, रानी और पटरानी सबके दस दस पुत्र और एक एक कन्या हुई। इस तरह से भगवान श्री कृष्ण का वंश जो वर्णन है, उस वंश के वर्णन का कोई भी वर्णन नहीं कर सकता। कहा जाता है भगवान श्री कृष्ण के वंश में छप्पन करोड़ भगवान के बेटा, नाती ये मिलाकर के भगवान के छप्पन करोड़ वंशज थे। भगवान श्री कृष्ण के छप्पन करोड़ वंशज राजकुमार थे, जिनके द्वारा यदुकुल की सेना बहुत प्रभावशाली हो गई थी। भगवान का शिव एक पुत्र था, जिसका नाम अनिरुद्ध था।
अनिरुद्ध को सोते हुए बाणासुर की पुत्री ने अपनी सहेली चित्ररेखा के सहारे से जो माया जाती थी, उसको सोते हुए अपने नगर में बुला लिया। इधर जैसे ही बाणासुर को पता लगा, बाणासुर ने अनिरुद्ध को बंदी बना लिया, तब भगवान श्री कृष्ण जो है सेना के साथ में कृष्ण बलराम बाणासुर से युद्ध करने के लिए पधारे। इधर बाणासुर की सहायता के लिए स्वयं भगवान शंकर जी युद्ध करने के लिए आए अपने गणों के साथ, क्योंकि बाणासुर ने वरदान मांग रखा था, जिससे बाणासुर के नगर का स्वयं शंकर जी रखवाली करते थे। उस समय पर बाणासुर का भगवान श्री कृष्ण का युद्ध हुआ, जिसमें बाणासुर की सभी सेना का संहार हो गया। फिर शिवजी के गणों का और यादवों का बड़ा भयंकर युद्ध हुआ। तो उस समय शंकर भगवान ने अपने ज्वर को छोड़ा, जिसको भगवान के नारायण ज्वर ने शांत कर दिया। फिर शंकर भगवान का और भगवान श्री कृष्ण का भयंकर युद्ध हुआ। उस युद्ध में शंकर भगवान जो है आज शस्त्र चलाते, इधर भगवान विष्णु भी चलाते। फिर भगवान श्री कृष्ण ने मोहिनी अस्त्र का प्रयोग करके भगवान श्री कृष्ण को नींद में सुला दिया। भगवान शंकर जी निद्रा में लीन हो गए। इधर जो है कृष्ण भगवान ने अपने सुदर्शन चक्र से बाणासुर की भुजाएं काटनी शुरू कर दी। उसके सहस्त्र भुजा थी, सभी भुजा काट डाली, केवल चार भुजा बची थी। इतने में शंकर भगवान को चेत आया। उन्होंने कहा, जगदीश्वर, आप बाणासुर का वध ना करें, क्योंकि मैंने इसको वरदान दे रखा है, इसकी मृत्यु ना हो। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे प्रभु, हे शिवजी महाराज, इसका मैं वध कर भी नहीं सकता, क्योंकि ये प्रहलाद का वंशज है और प्रहलाद को मैंने वचन दे रखा है कि उसके वंशज का मैं वध नहीं करूंगा। ये आज से आपका पार्षद हो जाएगा, आपके पार्षदों में श्रेष्ठ होगा। बाणासुर को शंकर भगवान ने कहा, ये स्वयं नारायण हैं, आप इनसे युद्ध में जीत नहीं सकते। हे पुत्र, तुम इनसे क्षमा मांगो। बाणासुर जो है भगवान श्री कृष्ण के चरणों में गिर पड़ा। भगवान श्री कृष्ण ने अभय दान दिया। बाणासुर ने अपनी कन्या का विवाह अनिरुद्ध के साथ में कर दिया और बहुत सारा दहेज दे करके अनिरुद्ध को अपनी पुत्री उषा को विदा किया। इस तरह से भगवान श्री कृष्ण के पुत्र अनिरुद्ध का विवाह हुआ, जिसमें शिवजी का जो है और भगवान श्री कृष्ण का युद्ध भी हुआ। जो प्राणी शिव कृष्ण के युद्ध की वृत्तांत को सुनता है, उसके सभी प्रकार के पाप जलकर के राख हो जाते हैं। सुखदेव जी कहते हैं कि राजन, एक दिन की बात है, भगवान श्री कृष्ण के पुत्र सभी जंगल में खेल रहे थे। जंगल में खेलते हुए उन्हें प्यास लगी। प्यास लगने पर जो है सभी पुत्र कुएं के पास पानी पीने पहुंचे तो देखा उस कुएं में बहुत बड़ा गिरगिट पड़ा हुआ है, जिसे राजकुमारों ने निकालना चाहा, परंतु गिरगिट को निकाल नहीं सके। सभी दौड़कर के श्री कृष्ण के पास जाकर सारा वृतांत बताया। भगवान श्री कृष्ण आए और जैसे गिरगिट को हाथ से स्पर्श किया निकालने के लिए, उसी समय वो गिरगिट जो है, गिरगिट का शरीर त्याग करके और देवताओं का सा शरीर धारण करके सामने प्रकट हो गया। भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम करने लगा। भगवान श्री कृष्ण सब कुछ जानते थे, फिर भी अपने बच्चों को जो है ज्ञान देने के लिए कहने, अनजान की तरह कहने लगे, हे माँ बाप, सुंदर स्वरूप वाले तुम कौन हो और किस निंदित कर्म के द्वारा ऐसी निंदित योनि मिली, ये सब कारण बताओ। तो दिव्य पुरुष कहने लगा, भगवान इक्ष्वाकु वंश में मैं उत्पन्न दानियों में विख्यात महाराज नृग हूँ। संभव है दानियों की जब गणना होती होगी तो आपने मेरा नाम भी सुना होगा। संसार में मेरा नाम तो बहुत चल रहा है, पर लोगों को पता नहीं कि मैं गिरगिट की योनि में भी चला गया हूँ। महाराज, सभी जगह ऋषि मुनियों में आज भी मेरी प्रशंसा होती है, पर मैं आज भी नरक भोग रहा हूँ। ये मेरे ये अपने छोटी सी गलती का परिणाम है। हे प्रभु, पृथ्वी में बालू के जितने कण हैं, आकाश में जितने तारे हैं, पृथ्वी पर वर्षा की जितनी बूंदें गिरती हैं, इन सब की प्राणी गणना कर ले, पर मैंने जितनी गाय दान करी है उनकी गणना कोई नहीं कर सकता। मैं कई लाख वर्ष तक मेरी उम्र रही थी, मैं नित्य प्रति एक लाख गाय नित्य प्रति सोने की सींग मरवा करके दान करता था। हे प्रभु, संसार में मेरी गायों के दान की गणना कोई कर नहीं सकता। पर अनजाने में एक गाय मैंने दान करी थी, जो गाय छूट करके दूसरे ब्राह्मण छूट करके मेरी गौशाला में आकर के मिल गई। गलती से वो गाय मैंने दूसरे ब्राह्मण को भी दान कर दी। जैसे दूसरा ब्राह्मण उस गाय को लेकर के जा रहा था तो पहला वाला ब्राह्मण रास्ते में मिल गया। रास्ते में जैसे मिला, उसने कहा ये गाय तो मेरी है। वो कहने लगा ये गाय मेरी है। दोनों कहने लगे हमको महाराज नृग ने दान करी है। दोनों गाय को लेकर के मेरे पास आए। दोनों ब्राह्मण कहने लगे राजन ये गाय तो हमको भी दान करी, हमको भी दान करी। तब मैंने कहा ब्राह्मण मुझसे अनजाने में गलती हो गई है, मुझे पता नहीं। एक ब्राह्मण इस गाय को ले लो और एक ब्राह्मण को मैं इस गाय के बदले जो है एक लाख गाय दे देता हूँ। परंतु दोनों ही ब्राह्मण जगाते हुए गाय को वहीं छोड़ करके चले गए। उस गलती के कारण मैं गिरगिट योनि में आया। प्रभु, ब्राह्मणों का मैंने चरणों में गिर करके अनेक प्रकार से प्रार्थना करी, फिर भी ब्राह्मण का हल्का सा धन अनजाने में करने से मुझे इतना फल भोगना पड़ा है। मैं गिरगिट की योनि में आ गया। इसके बाद जो है गिरगिट की योनि से आपने मेरा उद्धार करा, मेरे आज सारे पुण्य सफल हो गए। भगवान की परिक्रमा करके विमान पर सवार होकर के बैकुंठ चला गया।
भगवान ने अपने सभी पुत्रों से कहा कि हे पुत्रों, देखो, ऐसे महाराज नृग को भी गिरगिट योनि प्राप्त हुई। ब्राह्मण का जरा सा धन गलती से आ गया था। ब्राह्मण का धन जाने अनजाने में कैसे भी आ जाता है। अनजाने में आया, जब इतना दंड मिला है तो संसार में जो जानकर के लेता है तो उसका क्या होगा? कुल का विनाश हो जाता है। इसलिए ब्राह्मण का धन कभी खाना नहीं चाहिए। जो वेद पूजा पाठ वाला ब्राह्मण है, उसके धन को कोई भी पचा नहीं सकता। स्वयं भगवान भी इस धन को नहीं पचा सकते। ब्राह्मण का धन लेने की जब प्राणी मन में सोचता है, तभी उसका विनाश शुरू हो जाता है। उसके सारे पुण्य जल करके नष्ट हो जाते हैं। कुंभी पाक नरक में गिरता है और कर्मों से प्राणी मुक्त हो सकता है, परंतु ब्राह्मण के धन से कभी भी मुक्त नहीं हो सकता। अपने द्वारा या दूसरों के द्वारा दी गई ब्राह्मण की वृत्ति का जो मनुष्य हरण करता है, वो साठ हज़ार वर्षों तक विस्ता का कीड़ा होता है। यदि ब्राह्मण अपराधी हो तो भी तुम उससे द्रोह नहीं करना। अगर वो तुम्हें गाली दे, मारे, श्राप दे, तब भी तुम लोग उसे नमस्कार करना, जैसे मैं भी त्रिकाल में ब्राह्मणों को नमस्कार करता हूँ। जो इसके विपरीत करेगा, मैं उसे स्वयं दंड दूँगा। भूल से ब्राह्मण का धन लेने से राजा नृग की कैसी दुर्गति हुई। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जो प्राणी कितना भी दान पुण्य कर ले, परंतु जो ब्राह्मण का अपमान करता है, वो मेरा शत्रु होता है। चाहे मेरा भक्ति क्यों नहीं हो, चाहे मेरी लक्ष्मी भी क्यों नहीं हो, चाहे मेरा कितना भी बड़ा देवता पार्षद भी क्यों नहीं हो, जो ब्राह्मण से द्रोह करेगा, उस प्राणी को मैं स्वयं दंड दूँगा। ब्राह्मण मेरे इष्ट हैं, ब्राह्मणों के मैं सारे रहता हूँ, मैं ब्राह्मणों का दास हूँ। ब्राह्मण मेरे भक्त हैं तो मैं ब्राह्मणों का दास हूँ। इसलिए हमेशा ब्राह्मण की सेवा करो, ब्राह्मण को दान दो। अगर ब्राह्मण जो है कामी है तो उसे आप छोड़ दो, वैसे करो, पर ब्राह्मण का अपमान मत करो। ब्राह्मण गाली भी दे रहा हो तब भी उसे प्रणाम करके चुपचाप निकल जाओ, पर ब्राह्मण से बहसबाजी ना करो। जो ऐसा करेगा उसका पतन निश्चित होगा, चाहे वो कुछ भी कर ले। यह कह करके अपने पुत्रों को शिक्षा दे करके भगवान श्री कृष्ण द्वारकापुरी चले गए। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, भगवान श्री कृष्ण के समान ब्राह्मण भक्त ना कोई हुआ और ना ही कोई होगा। भगवान श्री कृष्ण की किस तरह से दुर्वासा ऋषि ने ब्राह्मण भक्ति की परीक्षा ली, वो भी आगे की कथा में, कल की कथा में सुनाएँगे। आज की कथा कहीं पर विश्राम करते हैं। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।